नमस्कार हम लोग खड़े हैं अजमेर चे अकबर चे चिले में इसे अकबर का दोलत खाना भी कहा जाता है अकबर का सिले काना भी कह दिया जाता है बाद में जब अंग्रेज आये तो इसनों ने अपनी इसे आर्मरी बना लिया तो इसे मेगजीन का किला भी कह दिया जाता है इस चिले का इत्यास शुरू होता है अकबर के मुगल वाज़्या बनने के साथ में अकबर 1556 के अंदर हेमू को हराते हैं और पानीपत के सेकिन लड़ाई में जीतने के बाद में वाज़्या बन जाते हैं बेरम खान के साहिता से बाद में 1508 में अजमेरवे मुगलों का सासनि सापित हो जाता है चितोड का तीसरा साका 1566 में हुआ जिस साखे के अंदर मुगलों ने चितोडवे विजय प्राप्त की उसके बाद में अकबर चितोड से पेदल चल कर आजमेर आते हैं ताकि वह अपनी जीत है जो वाजा मुँदिन चिस्ति को hundreds कर सके हैं उसी दोरान उनकी मुलाकात वाजा मुहमियदीन चिस्ति के सिस्से सलीम चिस्ति से होती है और उनकी करपा से उनके बेटे का जन्म होता है जिसे सलीम या जानगेर की नाम से जाना जाता है, बात के अंदर अकबर यहां पे रेगुलर विजीटर हो जाते हैं, उसके बाद में उन्हों ने प्लान बनाया कि हमें रहने के लिए एक जगह चाहिए जहाँ पर मुगल परिवार का कोई भी सदसे अजमेर आए तो वह आके यहां पर ठहड जाए तो उन्हों में रखने के बाद में यह तीन साल के अंदर बनके तयार हुआ अकवर ने बाद में जब महाराना परताब पे हल्दी गड़ी का यूद करने के लिए एक्सपेडिशन त्यार किया था तो उसकी पूरी प्लानिंग इसी किले में बनाई गई थी उसके बाद में जो राजामान स तो इसे जुड़ा हुआ है कि जब जहांगीर को मेवाड को कंट्रोल करना था यानि यह महारना परताब भी नहीं रहे पंद्रसों सत्यान में उनकी डेथ हो जाती है और अकपर भी नहीं रहे उसके बाद में अमर सिंग और जहांगीर के बीच में विवाद चल रहा है तो मेवाड को जीतने के लिए इस चिले के अंदर आते हैं वो आते हैं 1613 के अंदर और कंट्री तीन सालों तक यहां पर रहते हैं बाद में मेवाड पर फटे करने की जिम्मेदारी दी गई खुर्रम को और खुर्रम जब यह फटे कर जाते हैं तो उनके द्वारा स्वागत किय जाता है पुर्रम का इसी चिले के अंदर वो गठना है 1615 वैसे तो गुलामी जी कोई तारीक नहीं होती लेजिन हिंदुस्तान की गुलामी जी जो नीव है वो इसी चिले के अंदर रची गई थी ब्रिटेन के क्राउन जैम्स फस्ट के दूत आते हैं सर्ट टॉमस को वो द इस इंडिया कंपनी के लिए मुगलिया फर्मान प्राप्त कर लेते हैं यानि उसके बाद में इस इंडिया कंपनी हिंदुस्तान के अंदर व्यापार कर सकती थी और उसी इंडिया कंपनी ने दीरे-दीरे अपना एकोनोमिक सिस्टम ता उससे वो दीरे-दीरे हिंदुस्त उसके बाद में ये कानी आजे बढ़ती है, जब प्लासी की लड़ाई होती है, पकसर की लड़ाई होती है, फिर डिवल सिस्टम स्टार्ट हो जाता है 1765 में, और उसके बाद में रेगुलेटिंग एक्ट, चार्टर एक्ट, यहां पूरी की पूरी, इस्ट इंडिया कंपनी क द्वारा हिंदुस्तान को गुलाम बना लिया ज़ता है, जहांगीर ने ये फर्मान तो जारी गिया ही था, जहांगीर यहन के रेगुलर विजेटर प्लार के जब भी जहांगीरं इस चिले में आया करते तो यहां से लोगों को दर्सम धिया करतेते, इनकी ग्येलरियों में बेड़ जाये करते और लोग उनके दस अंगरने के लिए यहां पर आया करते हैं बाद के अंदर दीरे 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 1818 की सन आता है उस सन के अंदर ये चिला चला जाता है ब्रिटिस प्राउन के पास ऐ ब्रिटिस प्राउन ने फिर इस चिले को मेगजिन चिले के रूप में बदल दिया यानि यहां पर आर्मनी बना दीती है उसे बाज में क्या होता है कि इस चिले से जुड़ावा एक र्यास हो रहे है 10 ले के अंदर कहा जाता है कि एक बार 1602 अंदर लोड करजन मेवाड आए थे और जब वो मेवाड आते हैं तो उस दोरान उनकी मुलाकात होती है गोरी संकर हीरा चंद ओजह से गोरी संकर हीराचंद ओजा को जो कवी राजा स्यामलदाज जी थे, मेवाड के कवी थे, तो फतेसिंग के दरबार में थे, उनके जाद में उनकी गहरी मुलाकात थी और वो गोरी संकर हीराचंद ओजा को मेवाड बुला लेते हैं और वहाँ पर पुरातत वजे संदक्षन का उन्हें लीडर बना दिया जाता है उसके बाद में जब लोड करजन दिल्ली दरबार के लिए महाराजा फते सिंग को इन्वाइट करने के लिए मेवाड आते हैं तो उसी दोरान उनकी मुलाकात हो जाती है गोरी संकर हीराचंद ओजा के साथ में लोड करजन जब राजस्तान के लिए अचे रेक्टर होते हैं हो रजस्तान आते हैं और उसके बाद में राजबद राजबताना म्यूजियम की निव रखी जाती है 19 सक्कुमबर 1908 को और इसे पर्थम क्यूरेटर बनाइजाते हैं गोरिसंगर घिराचन ओजागो हिंदुस्तान का इतियास तोबे से लड़ाईयों से और राजस्तान का इस्तियास खासकर राजस्तान का इतियास लड़ाईयों से संबंदित हैं लेकिन कभी भी इतियास को लड़ाएं की नजर से ही नहीं देखना होता है उसे कई बार कला की नजर से भी देखना होता है जब हम इतियास को कला की नजर से देखते हैं तो इंदुस्तान हमें अलगी दिखाई देता है जैसा कि हम लोग इस राजबताना क्या शुरुआ था वेदिकाल के अंदर हम आगे बढ़ते हैं उसके बाद में देखते हैं कि कितनी बैतरी प्राचीन मूर्थियों में हमारा जो स्कल्प्चर था एक अती हमारी जो स्कल्प्र अक्युमेन है उसको दरसाता है इस म्यूजियम के अंदर हम लोग अलग अलग मू हमारे त्यास है जो कि युद्वों पर नहों के घुला पके डिपरेंड इस फिले की घृषि यह ञास बात है यह में बसा हुआ हमारे युद्गों के ट्यास को देखते-खते हैं कि राजस्तान के फषिद हलवी गाटे के युद्धी के दोरान बनाई गई प्लानिंग को यहां पर देखते हैं साती हमारा पांच हजार साल कुराना जियाज भी यहां पर संग्रहित थे हैं उसके बाद में गुब्त काल की मोरिय काल की हमारे मद्दे काल का जो स्कल्प्चर आठ पॉम है उसको भी यहां पर देखते हैं तो राजस्तान के अंदर इतने चीजों को समाहित किये वे अगर एक कोई जगह है वो है अजमेर का अकबर का चिछा धन्यवाद